तो ये देखो प्यारे बच्चे, इस वाले क्वेश्चन को देखो, और ये जो क्वेश्चन है कई बार आया हुआ है, ठीक है ना, काफ़ी बार इस क्वेश्चन को नीट वाले जो है वो याद करते हैं। तो यहाँ से refractive index material of prism यहाँ पे दिया हुआ है रूट टू, मतलब एक prism है जिसका refractive index यहाँ पे रूट टू ऑलरेडी मेंशन है। अब रिफ्रैक्टिंग एंगल जो है वो थर्टी डिग्री है। One of the refracting surface is inward, हमने प्लेन मिरर लगा दिया। अब ये कहते हैं beam of monochromatic light enter the prism from one surface and retrace its path from the mirror, the angle of incidence हमें निकालना है। तो सबसे पहले एक हमें prism बना लेते हैं। इस क्वेश्चन को जो है वो कई बार पूछा गया है, ठीक है ना, many times this question come in NEET. और एक सरफेस यहाँ से मैं मिरर बना देता हूँ, तो इधर से मैं पॉलिश कर देता हूँ और ये जो है वो मिरर हो गया। ये रिफ्रैक्टिंग prism एंगल ये है, इस एंगल की वैल्यू यहाँ रिफ्रैक्टिंग एंगल, हाँ रिफ्रैक्टिंग एंगल ये जो है वो थर्टी डिग्री यहाँ पे दिया हुआ है। और ये जो लाइन है इस पॉइंट पे नॉर्मल है, नॉर्मल ऐसा है। तो अगर आप देखोगे यहाँ से, तो अब जो लाइट रे है वो यहाँ से इंसिडेंट हुई है और वो इंसिडेंट यहाँ से कुछ ऐसे ऐसे इंसिडेंट हुई है। तो ये कह रहा है कि ये एंगल ऑफ इंसिडेंस आई हमें निकालो। इस तरह से one of the and right monochromatic light prism और face retrace its path. Retrace मतलब ये इसको ऐसे चले जाना चाहिए था, पर ये जाएगी ऐसे नाइन्टी डिग्री पर इस पर पड़ेगी तभी जाके इसको रिट्रेस होगा। तो ये यहाँ से ऐसे आएगी रिट्रेस और ये कुछ ऐसे चली जाएगी ऐसे यहाँ से, ठीक है, रिट्रेस के। तो ये आई की हमें कैलकुलेशन निकालनी। देखो ये एंगल नाइन्टी है, ये एंगल यहाँ से नाइन्टी है और ये यहाँ से थर्टी है ये वाला, तो ये एंगल कितना होगा, तो ये भी सिक्सटी होगा, ठीक है। तो ये नाइन्टी और ये थर्टी और ये यहाँ से सिक्सटी, तो ये एंगल कितना हो जाएगा, तो ये एंगल यहाँ से थर्टी हो जाएगा। तो अगर ये एंगल यहाँ से थर्टी हो जाएगा ये वाली चीज़, तो अब पॉइंट जो P है, पॉइंट P, तो पॉइंट P पर अगर तुम देखोगे तो यहाँ से स्नेल्स लगा दोगे, refractive index म्यू है, तो अगर मैं यहाँ से साइन आई और यहाँ से मल्टीप्लाइड बाई वन के पर, तो म्यू यहाँ से साइन एंगल थर्टी के इक्वल होगा। तो अब यहाँ से देखोगे तो sine I angle of incidence, mu की वैल्यू यहाँ रूट टू है और sine thirty one by two है। तो जब इसको रेशनलाइज करोगे तो ये यहाँ से Root one by root two से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करोगे तो ये आ जाएगा वन बाई रूट टू के इक्वल आ जाएगा। वन बाई रूट टू मतलब साइन फोर्टी फाइव के इक्वल आ जाएगा। That is value of sine I. तो angle of incidence आई जो है वो फोर्टी फाइव डिग्री के इक्वल आ जाएगा। तो अपना जो है वो ए ऑप्शन इसमें से सही हो जाता है।